ये पक्षी सूख कर सक्त हो चुके नमक के एक टीले पर अपना ध्यूसर बना कर अंडा देते हैं क्योंकि इसकी उचाई अचानक जील में पानी बढ़ जाने की वज़े से इने सुरक्षित रखती है 28 दिनों तक अंडे को सेने के बाद लेक नेट्रोन की जूसा देने वाली चमक मैं से एक बच्चा अंडे से बाहर आता है यहां तापमान 55 डिगरी सेल्सियस तक पहुँच सकता है लेकिन मा के पंक इसे सूरज की धूप से बचा सकती है बच्चे को जील से खाई हुई अलग-अलग तरा की एलगी और माता-पेटा के खून का मिश्रून खिला रह जाता है कुछ दिनों बाद बच्चा इतना बड़ा हो जाता है कि अपने पैरों पर खड़ा हो सके और फिर एक बड़े से जुन्ड में शामिल हो जाता है जिसमें हर उम्र के बच्चे हैं जल्द ही ताजे पानी की इनकी जरूरत इन नवजात बच्चों को जील के किनारे पर जाने के लिए मजबूर कर देगी और ये सफर इन्हें फैदल ही पूरा करना होगा क्योंकि इनके उरने वाले पंक अब तक निकले नहीं है